Radhe Krishna, welcome back to my gardening channel. आज मैं लेकर आई हूँ shalgam का वीडियो, क्योंकि जो मैंने ग्रो किए थे वो भी मैंने आपके साथ शेयर किया था और अब ये फ्रूट बन गए हैं। तो आज मैं इसको करने वाली हूँ हार्वेस्ट और आपके साथ करने वाली हूँ शेयर। इसे ग्रो करने का सही समय है सितंबर फर्स्ट वीक में ही आप इसे ग्रो कर दें तो आपको अक्टूबर लास्ट और नवंबर में आपको इसको हार्वेस्ट करने को मिल जाएगा। साथ ही साथ इसमें ज़्यादा खाद देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जब आप इसकी पॉटिंग सॉइल मिक्स करते हैं उसी वक्त इसमें कंपोस्ट और गोबर की खाद डाल दें, दैट इज़ इनफ। फिर दोबारा आपको खाद नहीं देना है। गुड़ाई टाइम टू टाइम करते रहें ताकि फ्रूट जो है वो मोटा और फ्रेश बन सके। ये कुछ टिप्स थी जो मैंने की थी और इसके अलावा बस दोनों टाइम पानी दिया और कुछ नहीं किया। और इस छोटे छोटे सी जो फूल है मैरीगोल्ड के, ये पालक है दो तीन गमलों में, तो घर पे ही पालक हार्वेस्ट हो जाता है। मैरीगोल्ड मैंने सीड से ग्रो की है और अब इसमें फूल भी खिलने लग गए हैं। तो जब खुद के फूल होते हैं जो भगवान को हम अर्पण करते हैं ना, तो बहुत अच्छा लगता है। ये सुंदर सुंदर फूल डेली मैं अपने लड्डू गोपाल जी को चढ़ाती हूँ, जो कि आप मेरे लड्डू गोपाल जी से कई वीडियो में मिल चुके हैं। और ये मोर पंख का पेड़ है, तो shalgam बहुत इजी है ग्रो करने में। इसके पत्तों को भी आप सब्जी में यूज़ कर सकते हैं, पराठों में यूज़ कर सकते हैं। और shalgam जो फ्रूट है ना, वो ज़्यादा जगह नहीं लेता है, इसकी रूट भी ज़्यादा डीप नहीं होती है, तो इजी ग्रोइंग, अ, वेजिटेबल है। मैं रिकमेंड करूँगी कि आप ज़रूर इसे अपनी गार्डन में लगाएं। और जब मैंने इसको, अ, हार्वेस्ट किया तो आप देख सकते हैं बहुत अद्भुत एक खुशी मुझे फील हुई। कुछ भी अपना खुद का हार्वेस्ट करते हैं। बड़ी स्वादिष्ट इसकी सब्ज़ी बनी थी। एक दो मूली रखी थी, उसके साथ मिक्स करके फिर मैंने इसकी सब्ज़ी बनाई थी, तो सच में बहुत अच्छा स्वाद आया था। और जब जिस दिन मैं इन सबको हार्वेस्ट करूँगी उस दिन भी मैं आपके साथ में वीडियो शेयर करूँगी। इसकी मिट्टी को हमेशा भुरभुरी रखें और जो ड्रेनिंग सिस्टम है उसे अच्छा रखें। बस यही कुछ टिप्स थी इसे ग्रो करने के लिए। अब मैं फिर मिलती हूँ किसी दूसरी वीडियो में आपके साथ। टिल then मस्त रहिए, खुश रहिए, व्यस्त रहिए। Bye bye, Radhe Krishna.